ठीक है, थोड़े से कुछ बातें हम लिखाना और बताना चाह रहे थे, और आज लीडरशिप के हम उन पहलुओं को बताएंगे जो आपको सिर्फ सवाल होंगे, मतलब फंसेंगे सवाल। आप थोड़े बैकग्राउंड में यात्रा कर चुके और उस बैकग्राउंड में यात्रा, एक तो हमने कल बताया था शैक्षणिक वाला, हमने सोचा है कि शैक्षणिक वाला पहले ये आपको कॉमन लीडरशिप लिखा देता हूँ, शैक्षणिक वाला अलग से लिखवाऊंगा, शैक्षणिक नेतृत्व वो दो तीन पेज का अलग से नोट्स बनवाऊंगा। पहले हम एक कॉमन वाला आपको बनवा देते हैं, और कॉमन में सबसे पहले कुछ तथ्यात्मक चीजें लिख डालिए। जैसे कल हमने विशेषज्ञ नेतृत्व, नौकरशाही, ये तमाम चीज बता दिए थे आपको। हम नेतृत्व के कुछ विद्वानों के जो आधार बिंदु हैं उसकी चर्चा करना है मुझे, और वह है क्या, जरा लिख लीजिए, लिखिएगा। सबसे पहले देखिए इस बात को इसमें समझ के चलिएगा, हर नेतृत्व में एक डिसीजन होता है, और डिसीजन आचरण के साथ, नैतिकता के साथ, व्यक्ति के स्वभाव के साथ, उपस्थित विकल्प के साथ, परिस्थिति के साथ संयोजित होता है। ठीक। और निर्णय अच्छा तो नेतृत्व अच्छा, निर्णय खराब तो नेतृत्व खराब। और निर्णय की हर परिस्थिति में हर व्यक्ति निर्णय में एक संकुचित और व्यापक दृष्टिकोण रखता है। जैसे साइमन का दृष्टिकोण ये है कि वास्तविक दुनिया में देखा जाए तो एक्सीलेंट जैसी कोई चीज होती नहीं है, इसलिए आभासी दुनिया में बहुत ज्यादा घूमने की जरूरत नहीं है, बल्कि जो चीज सामने है उसी से काम चला लीजिए। क्या होना चाहिए नहीं, क्या है पर जोर दीजिए। घर में आप गए और आपने कहा क्या बन, क्या बना है, तो उन्होंने कहा लौकी की सब्जी बनी है, तो आप रोटी और लौकी की सब्जी खाइए। आप ये मत कहिए कि मटर पनीर होना चाहिए। परिस्थिति ये है कि रात को दस बजा है, लौकी की सब्जी बनी है और खा के सो जाओ। क्या होना चाहिए, ये आइडियोलॉजी एक आदर्शात्मक बात है, अनुभव मूलक यही कहता है। तो डिसीजन मेकिंग के फॉर्मेशन में लीडरशिप का जो जीवन है वो सांस लेता है। एक फैसला गलत हो जाए पूरी लीडरी चली जाती। आपने एक पिक्चर देखा होगा, रावण जिसमें बना था, वो बड़ा गाली खाया वो लड़का जो लिखता था, जिसने गाना वाना नहीं लिखता था, मनोज मुंतशिर, बहुत गाली खाया। उस सारी उम्र कितना बढ़िया काम किया, कितना बढ़िया गाने गया, उसके लिए लोगों ने उसको चाहे सराहा ना हो, लेकिन एक उसने डायलॉग डिलीवरी वगैरह गलत लिख दिया, वो पर्दे से ही गायब हो गया। एक महज फैसला, एक ही पिक्चर में तो कुछ डायलॉग दो चार ठो पांच ठो या जो भी था गलत फलत किया था, लेकिन भूल गए कि इतने बढ़िया बढ़िया वो काम किया है। तो आप लीड अगर कर रहे हैं तो आप अपने डिसीजन को प्रिजर्व करना, that is your duty.
बाढ़ में एक बाप अपने बच्चों को ऐसे पकड़े हुए, पानी बहुत तेज बह रहा है, आपने वीडियो शायद देखा होगा, और दोनों बच्चों को है उसके पैर हिल रहे हैं, मतलब पानी का प्रेशर से वो मतलब संभल नहीं पा रहा है, लेकिन अपने बच्चों को छोड़ा नहीं और कुछ रास्ता फिर निकला, बचा ही लिया। क्योंकि फादर सबसे बेस्ट लीडर है अपने बच्चों के लिए। उसका अगर हाथ सरक जाए, हाथ छूट जाए, बच्चा पानी में बह गया, जान चली जाए, वो अपनी पूरी जिंदगी अपने को माफ नहीं कर सकता, क्योंकि वह इतना बड़ा लीडर है अपने बच्चों के लिए कि एकमात्र भी गलती नहीं कर सकता। इसलिए संगठन का प्रमुख बनना एक चुनौती है और संगठन का प्रमुख बने रहना सबसे बड़ी चुनौती है। बनना आसान है, बहुत सारे ias ऑफिसर्स बन जाते हैं परीक्षा पास करके, बट वो जेल की सलाखों के पीछे भी चले जाते हैं। बनना और बने रहना, बने रहना ज्यादा बड़ी चुनौती होती है। 20वीं सदी में अध्ययन में आई लीडरशिप, 20वीं सदी में महज 50-60 साल पुरानी, 1947 एडमिनिस्ट्रेटिव बिहेवियर कब की किताब है? 1947। बर्नार्ड ने कोई भी चीज किया, कब किया? 1947 में प्रशासनिक व्यवहार आया। 1938 कह लीजिए, वैसे 37 38 है, ये बिहेवियर थ्योरी आई, व्यवहारिक सिद्धांत आया। 1927 टू 32 मानव संबंध सिद्धांत आया। 1911 वैज्ञानिक प्रबंध का सिद्धांत आया। 1926 एडमिनिस्ट्रेशन का इंट्रोडक्शन आया, 100 साल पूरा पहले, महज 100 साल एडमिनिस्ट्रेशन का इंट्रोडक्शन आया। नहीं तो ये एडमिनिस्ट्रेशन पॉलिटिक्स में सांस लेता था। 1960 जब दुनिया क्राइसिस में गई तब मैनेजमेंट आया। 1960s के टाइम में मैनेजमेंट आया। 1971 में न्यू मैनेजमेंट आया, एनपीएम बोलते हैं, new public new new public management या न्यू पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन कहिए, न्यू पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन आया, एनपीए। 1988, 19, 2008, 20 साल बाद इसके, और 1968 इसके 20 साल बाद चिंतन उभरा युवाओं में, और जैसे जैसे टाइम बदलता गया चेंज बढ़ता चला गया। क्या आया? 1947 में प्रशासनिक व्यवहार, किसने लिखा? साइमन ने। साइमन ने क्या निर्णयन दिया? आप जरा सोचिए कि भारत की आजादी और निर्णयन एक ही समय का है, बहुत पुरानी बात नहीं है। ह्यूमन रिलेशन थ्योरी, मानव संबंध सिद्धांत 1927 से 32 के रिसर्च से निकला। आप उन्नीस सौ सैंतीस अड़तीस इसको जरूर कर लीजिएगा थोड़ा। सैंतीस अड़तीस में व्यवहारिक आया, ये बर्नार्ड का है। बर्नार्ड सारी बात इसमें कहा है, इसकी किताब का नाम है the function of the executive. Barnard की किताब का नाम है the function of the executive. इसकी किताब का नाम है एडमिनिस्ट्रेटिव बिहेवियर। और उसके बाद 1943 आई है इधर पे, 1943 में मोटिवेशन आया। मैग्रेगर की थ्योरी पढ़े हैं, मैस्लो की थ्योरी पढ़े हैं आप लोग? मैस्लो मैग्रेगर सुने होंगे। 1943 में तो मैस्लो मैग्रेगर मैस्लो आया था। मैस्लो का आवश्यकता सिद्धांत जानते हैं ना थोड़ा सा? हाँ, आवश्यकता सिद्धांत तो यही आया था। पहले उसने 11 सिद्धांत दिए, बाद में काट छाट के 5 सिद्धांत किया कि थोड़ा लंबा हो जाएगा। और सेल्फ एक्चुअलाइजेशन और बेसिक नीड से लेकर सेल्फ एक्चुअलाइजेशन के बीच में, ये 1943 की थ्योरी है। आप अगर देखेंगे तो जितने भी लीडरशिप, बिहेवियरल या जितने भी तरीके की थ्योरी है सब 50 के दशक के हैं। अभी तो कई लोग इसके जिंदा होंगे इसके जमाने के। तो लीडरशिप में सब कुछ बड़े एप्लीकेशन किस्म का है। अगर उस फॉर्म में अगर हम बात करें तो मैं थोड़ा सा नेतृत्व के वर्गीकरण की थोड़ी हम चर्चा करा देते हैं यहाँ पे, और बहुत फैक्ट ओरिएंटेड है। कैसे है जरा लिखिएगा तो, लिखिए लिखिए। हम्म, सबसे पहले इसमें नेतृत्व के पूरे संदर्भ में एक तरफ क्या करिए, ऐसे दो बॉक्स बना लीजिए, रट लीजिएगा, ऐसे ऐसे लाइन खींचिए, ठीक है। इसको थोड़ा रटने के लिए लिखा रहा हूं। सबसे पहले क्या करिएगा, लिखिएगा अल्फार्ड एवं बीटी, ये विचारक है। जितने विचारक हम लिखवा दे रहे हैं तो आपको आइंदा दिक्कत नहीं होगी। अल्फार्ड एंड बीटी, अब क्या बोला है, क्या दिया है, नंबर वन लिखिए। इसने नेतृत्व के प्रकार बताए, ठीक है। नेतृत्व के प्रकार क्या बताए? बौद्धिक नेता, पहला दिया इसने बौद्धिक नेता, इंटेलेक्चुअल लीडर, ठीक। दूसरा क्या बताया? दूसरा संस्थागत नेतृत्व बताया, संस्थागत।
इंस्टीट्यूशनल लीडर। तीसरा जनतंत्रीय नेता, डेमोक्रेटिक लीडर बताया। चौथा तानाशाह नेता, ऑटोक्रेटिक लीडर बताया। पांचवा विश्वास प्रेरक नेता, इसको परसेसिव परसेसिव लीडर्स बोलते हैं। जो लोग ऑनलाइन जुड़े हैं वो कुछ कमेंट कर सकते हैं अगर कोई क्वेश्चन पूछना है या कुछ साउंड में कहीं कोई दिक्कत है, एक आध बार लिखना हो तो लिख दीजिए कुछ। वैसे सब पुराने शिक्षक हैं, सब इंटरेस्ट नहीं लेते होंगे फालतू लिखने पढ़ने में। <laughs> मतलब ये लिखना आसान नहीं है ना मोबाइल पे पढ़ते समय। बच्चे तो बहुत लिख देते हैं, बच्चे जो ऑनलाइन पढ़ते कुछ कुछ लिखते रहते हैं। ठीक है, एक लास्ट है रचनात्मक नेता, क्रिएटिव लीडर। अब यह इधर सुनिएगा, ये छह अब कैसे इसको संभालेंगे? अगर इससे जुड़ा हुआ तीन लीडर दे दे और एक खुना लिखे, गलत लिख दे, तो ये पहचानना पड़ता है थोड़ा, लेकिन ज्यादा नहीं है, मैं बता रहा हूँ। अभी आपका लीडरशिप खत्म हो जाएगा और एक दर्जन से एक दर्जन भी आपको विचारक नहीं मिलेंगे। तारीख डेट बहुत मामूली मिलेगी, सब सिर्फ अवधारणा ओरिएंटेड अध्ययन है इसमें, कंसेप्चुअल। और आप लोग मेच्योरिटी और सिंसियरिटी के पॉइंट ऑफ व्यू, चाहे एज हो, चाहे परिपक्वता, अनुभव हो, शिक्षा हो, कहीं पर कोई कमी नहीं है। इसलिए आप मेरे शब्दों को अपना शब्द बनाकर अपने ढंग से वहां उत्तर को पकड़ लेंगे। जब रिफ्लेक्ट होगा प्रश्न में, जब उत्तर रिफ्लेक्ट होगा तो उस कंसेप्ट से भले ही यही शब्द नहीं होगा, ये वाला तो यही शब्द होगा जो फैक्ट है। जैसे बर्नार्ड ने कहा नेता है, अनुयायी है, परिस्थिति है, ये तीनों मिलेंगे, ये अजर अमर है। जैसे परिस्थिति जन्य एक लीडर, जैसे हमने बोला कि होता है कि ये आप परिस्थितियां बदलेंगी, तो जैसे उसको हमने बोला कंटिजेंसी लीडर, फीडलर की थ्योरी है, तो लिखेगा कंटिजेंसी लीडर, आकस्मिक नेतृत्व का संबंध है, तो फीडलर ही लिखेगा, ये तय है और कोई नहीं है इसमें। जैसे कहेगा का, कार्यक्रमिक और अकार्यक्रमिक निर्णय के बारे में का संबंध है, तो ये साइमन ही आएगा। और कहेगा कि सामान्य और विशिष्ट निर्णय की बात कौन कहता है, तो फिर पीटर ड्रकर ही आएगा। यह कुछ विचारक आपको जहन में थोड़ा रखना है बस, बाकी कंसेप्ट तो कम ज्यादा बन ही रहा है। और फिर जब प्रश्न अभी देखेंगे, अभी इसको पढ़ा लेंगे, तब आपके सामने जब बीस तीस टू लीडरशिप का प्रश्न रखेंगे ना, तो दो चार का तो मैं नहीं कह सकता कि उसमें फैक्ट वैक्ट वाले, लेकिन कंसेप्चुअल सवाल आपके सही होने लगेंगे। पहली बात तो यही क्लियर हो गया ना कि यह क्लियर हो जाना चाहिए कि नेता के प्रारूप क्या होते हैं। कलाम साहब कैसे लीडर थे? बौद्धिक नेता थे।
कई लीडर तो आते हैं ना, सर्वपल्ली राधाकृष्णन उनको क्या समझते हैं भाई? प्रतिभा पाटिल भी राष्ट्रपति थी, रामनाथ कोविंद भी थे, सर्वपल्ली राधाकृष्णन भी थे, कलाम साहब भी थे। पद वही हो सकता है, लेकिन लीडर की लीडरशिप में जो इंटेंसिटी है, फ्लुएंस एस्पेक्ट, जो चीजें चलती हैं, इन्फ्लुएंसेस, वो बदल सकता है ना। प्रिंसिपल का मतलब सब बुद्धिजीवी ही है क्या? या कलेक्टर का मतलब सब रौब वाले ही बुद्धिजीवी ही हैं? थर्ड डिविजनर भी आते हैं। BA pass third division, Pramod Tiwari था, ias टॉपर था, थर्ड डिवीजन था, बीए तिरालीस परसेंट। ये जो लड़का ट्वेल्थ फेल आईपीएस है, देखे नहीं ट्वेल्थ फेल क्या थर्ड डिवीजन तो है इंटरमीडिएट में, मनोज कुमार शर्मा जो पिक्चर आई है। लेकिन चूंकि जिस परिस्थिति से वो आया है उस परिस्थितियों में दिमाग तो घिसा ही है ना, और दिमाग घिसने को इंटेलेक्चुअल बोलते हैं, तो उसको इससे बाहर नहीं रख सकते हैं, क्योंकि नंबर तो परिस्थिति के कारण कम पाया, लेकिन अवसर जब पाए तो आईपीएस बन गया।